अस्सलाम वालेकुम। सो, इस वीडियो में हम क्विकली uh, डिस्कस करेंगे Resale Certificate हम कैसे बनाते हैं। Resale Certificate का मैं डिस्कशन कर चुका हूँ क्या है, तो इसलिए मैं दोबारा उस तफसील में नहीं जाऊँगा। Resale Certificate बस सिंपल से है कि ये इसलिए काम आएगा आपको कि आप अपने सप्लायर को भेजेंगे बनाकर, इसमें इंफॉर्मेशन फिलअप करके। ये इस वक्त एग्जांपल के तौर पर मैंने कैलिफोर्निया का Resale Certificate ओपन कर रखा है। तमाम स्टेट के जो यूएस के स्टेट्स हैं उन तमाम स्टेट के अपने अपने Resale Certificate की टेम्पलेट्स आपको इंटरनेट से मिल जाएंगे। मैंने एक लिंक भी दिया है वीडियो में जिससे आपको सारे ही टेम्पलेट्स यहाँ से मिल जाएंगे। तो वो टेम्पलेट्स आपने लेने हैं और उस टेम्पलेट के ऊपर आपने अपनी इंफॉर्मेशन फिलअप करनी है। जैसे इस वक्त कैलिफोर्निया की एग्जांपल में हमने जो है वो आ, हम देख रहे हैं कि जी ये आपसे सेलर्स परमिट मांग रहा है यहाँ पर, तो सेलर्स परमिट हमारा वो टैक्स परमिट की आईडी होगी जो कि हमें स्टेट ने ऑलरेडी दी हुई है, रजिस्टर्ड जो अब हम हैं। ठीक है, मैं इसके लिए अडोब एक्रोबैट डीसी का सॉफ्टवेयर यूज़ करता हूँ ताकि ये बड़े आराम से मैं यहीं पे फिल और साइन भी कर पाता हूँ, मुझे प्रिंट करने की ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता अगर आपके पास ये सॉफ्टवेयर नहीं है तो आपको ये प्रिंट निकालना पड़ेगा, साइन करना पड़ेगा और स्कैन करके आप दोबारा स्टेट को भेजेंगे। ठीक है, तो मैं फ़िलहाल के लिए यहाँ पर अपनी टैक्स आईडी डाल देता हूँ या टेम्परेरी जो डमी के तौर पे कि जी ये वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स हमने कुछ भी डाल दिया और इसको हमने यहाँ से आगे बढ़ा देंगे। अब नेक्स्ट सवाल कहता है I am engaged in the business of selling following types of tangible personal property. तो कहता है कि जी मैं आपसे पूछ रहा है कि किस टाइप की प्रॉपर्टी यानी कि प्रोडक्ट्स जो है वो आप सेल करना चाहते हैं, उसकी आप तफसीलात हमें यहाँ पर दें। तो नॉर्मली मैं यहाँ पर फर्नीचर कुछ कैटेगरीज के नाम लिख देता हूँ, जैसे फर्नीचर हो गया और इसके अलावा कुछ और आप चाहें तो लिख दें, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स है तो लिखना चाहें तो लिख दें, मर्ज़ी है आपकी, जो जो बड़े बड़े मोटे मोटी कैटेगरीज हैं वो डाल दें यहाँ पे। ठीक है, this certificate is for the purchase from. अच्छा, यहाँ पर ये आपसे सप्लायर का आपके नाम मांग रहा है, यानी कि आपका सप्लायर कौन है। तो मैं इस वक्त टेम्प्रेरी वॉलमार्ट लिख देता हूँ क्योंकि लेट्स अज्यूम कि ये वॉलमार्ट के लिए। चौथा क्वेश्चन है I will resell the item listed in paragraph five which I am purchasing under the resale certificate. तो कहता है कि जी ये फिर वही प्रोडक्ट्स वाली बात है कि description of the property to be purchase for resale. तो किस टाइप की प्रोडक्ट्स आपकी है वो उसकी तफसीलात आप पूछ रहा है आपसे। तो आपने, मैं नॉर्मली वही बात जो ऊपर हमने मैंने लिखी होती है वही यहाँ पे लिख देता हूँ। फर्नीचर हो गया, जो भी मज़ीद कैटेगरीज हैं मैं कैटेगरीज यहाँ पे डाल देता हूँ।
अच्छा, इसके अलावा बस फिर लास्ट में आपसे कहता है कि जी आप अपना नाम डालें, नेम ऑफ परचेजर, तो हमने अपने बिज़नेस का नाम डाल दिया, जो भी बिज़नेस नेम एलएलसी आपका है। Printed name of the person signing, तो मैंने अपना नाम डाल दिया। अगर आप, आप चूँकि पर्सन साइनिंग होंगे तो आप डालेंगे। टाइटल जो है वो आपका कोई भी हो सकता है, हो सकता है सीईओ हो, डायरेक्टर हो, मैंने परचेजिंग मैनेजर डाल दिया। यहाँ पर आप साइन करेंगे और ये साइन फिल एंड, uh, साइन के सेक्शन बटन को प्रेस करके भी हो जाएगी इसी सॉफ्टवेयर में। और अगर आप प्रिंट कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है पेपर को प्रिंट करें, इस जगह पर साइन करें। और बाकी तफसीलात मेक श्योर करें, एड्रेस आपने डाल दिया हो, फ़ोन नंबर और डेट डाल दी हो, ये तफसीलात डाल के इसको आप सेव कर लें। जब आप ये डॉक्यूमेंट सेव करेंगे और वॉलमार्ट को देंगे तो वॉलमार्ट इसको रिव्यू करेगा, वेरीफाई करेगा और अप्रूव कर देगा।